dimani vidhan sabha सीट की हर कोई चर्चा कर रहा है। चर्चा की वजह है क्योंकि पूरे madhya pradesh में यह बेहद हॉट सीट है। हॉट सीट होने की वजह है क्योंकि यहां से भाजपा के प्रत्याशी हैं नरेंद्र सिंह तोमर, जो कि केंद्रीय मंत्री हैं। इसीलिए राष्ट्रीय स्तर पर madhya pradesh की दिमनी सीट की चर्चा हो रही है। अब दिमनी पर एक और चर्चा हो रही है और वो है रविंद्र तोमर, जो कि congress के प्रत्याशी हैं और इन्होंने चार से पांच दिन बाद सामने आकर के कई तरह के सवाल खड़े किए हैं। लेकिन आश्चर्य आपको तब होगा जब आप जान लेंगे कि शायद congress या Kamal Nath को खुद अपने ही प्रत्याशी की बातों पर यकीन नहीं हो रहा, या यह कहें क्या दिमनी में congress है भयंकर नाराज। नमस्कार, मैं हूं गिरिराज शर्मा और आप देख रहे हैं Saral Talk. लोग और पत्रकार तरह-तरह की चर्चा कर रहे हैं, कह रहे हैं कि रविंद्र तोमर जो कि congress के प्रत्याशी हैं, ये क्षेत्र से गायब हो गए थे, यानी कि दो या तीन दिन पहले तक ठीक से दिखाई नहीं दिए और जिस दिन मतदान था उस दिन भी दिखाई नहीं दिए। रविंद्र तोमर चार से पांच दिन बाद सामने आते हैं और एक press conference करते हैं रविंद्र तोमर, जिसमें वो कई तरह के आरोप जिला प्रशासन और नरेंद्र तोमर पर लगाते हैं। रिपोलिंग की बात भी कर रहे हैं, हाई कोर्ट जाने की बात भी कर रहे हैं। अब ऐसे में जब आपका ध्यान इस ओर जाएगा कि congress रविंद्र तोमर की बातों पर कितना यकीन कर रही है, तो आपको आश्चर्य होगा, क्योंकि congress का जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है वहां से रविंद्र तोमर की पीसी के बारे में कुछ भी नहीं कहा गया। रविंद्र तोमर की जो पीसी है उसको ट्वीट तक नहीं किया गया। उन्होंने क्या-क्या बातें कही हैं उनके समर्थन में लेकर के कुछ नहीं कहा गया। जब हमने उस पेज को देखा तो हमें कुछ भी नहीं मिला, तो हमें लगा शायद Kamal Nath ने रविंद्र तोमर को लेकर के कुछ कहा होगा, तो Kamal Nath के ट्विटर हैंडल पर भी रविंद्र तोमर के लिए कुछ भी नहीं कहा गया। हमें लगा Digvijaya Singh ने कहा होगा, तो Digvijaya Singh के ट्विटर हैंडल पर भी कुछ भी नजर नहीं आया। यह कई तरह के सवाल खड़े करता है कि congress का प्रत्याशी आरोप लगा रहा है, आवाज उठा रहा है, लेकिन खुद congress और उनके बड़े नेताओं को क्या रविंद्र तोमर की चिंता नहीं है? रविंद्र तोमर पर यकीन नहीं है? यह सवाल इसलिए खड़ा होता है क्योंकि अगर एक प्रत्याशी इस बात को कह रहा है तो क्या लोगों की बातों में और पत्रकार की बातों में दम तो नहीं है? जो क्षेत्र में हवा उड़ रही है कि रविंद्र तोमर तो बिक गए, रविंद्र तोमर बैठ गए, जो क्षेत्र भाषा में शब्दों का इस्तेमाल होता है कि प्रत्याशी बैठ गया, और जब प्रत्याशी बैठ जाता है तो जो दूसरा प्रत्याशी होता है उसकी जीत आसान हो जाती है। लोग कह रहे हैं कि रविंद्र तोमर बैठ गए तो नरेंद्र तोमर और जो बीएसपी के हैं उन्हीं में टक्कर है। हालांकि नरेंद्र तोमर का लोग पलड़ा भारी बता रहे हैं। क्या इस प्रकार की खबरों पर जो हाई आलाकमान है congress का उसे यकीन तो नहीं, क्योंकि ये खबरें ऊपर तक भी पहुंची होंगी, और अगर यकीन है इसीलिए शायद उन्हें रविंद्र तोमर की पीसी पर भी यकीन नहीं, उनके ट्वीट को रीट्वीट तक भी नहीं किया है, उनके समर्थन में कुछ कहा भी नहीं है। जब आप ट्विटर हैंडल पर जाएंगे तो रविंद्र तोमर भिड़ौसा का आपको पेज नजर आएगा, वही कुछ चैनल्स की और अखबारों की खबरों को ट्वीट कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने इसके अलावा कुछ भी नहीं किया, क्योंकि किसी नेता ने ट्वीट किया होगा तो वो रीट्वीट करते तो उनके चैनल पर कुछ भी नहीं दिखेगा। साथ ही साथ उन्होंने जो अजीत अंजुम है पत्रकार, उनके ट्वीट को भी रीट्वीट किया है मतदान वाले दिन। लेकिन इसके अलावा congress का ऑफिशियल पेज और Kamal Nath, दिग्विजय और जो तमाम बड़े नेता हैं उनके पेज से रविंद्र तोमर के समर्थन में ज्यादा कुछ भी नजर नहीं आता। यह सवाल खड़े करता है कई तरह के कि रविंद्र तोमर पर नहीं है congress और Kamal Nath को यकीन, और क्या 3 दिसंबर को जब परिणाम आ जाएगा तो रविंद्र तोमर के खिलाफ congress एक्शन ले सकती है या congress रविंद्र तोमर को टाटा बाय बाय कह सकती है? यह तो 3 दिसंबर को ही पता चलेगा, लेकिन यह बात सोचने पर मजबूर तो करती है कि आखिर congress और बड़े तमाम नेता ने रविंद्र तोमर के समर्थन में कुछ भी क्यों नहीं कहा। आप जो भी सोचते हो इस वीडियो पर और आपको जो भी जानकारी हो, आपका जो भी गणित कहता हो, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। इस वीडियो को हर जगह शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ Saral talk के Facebook, ट्विटर, Telegram, Instagram page को आप जरूर फॉलो कीजिए। अंत में सभी से एक अपील है कि आप Saral talk को ज्वाइन और thanks button के द्वारा जरूर सपोर्ट कीजिए, जिससे हम और बेहतर स्वतंत्र पत्रकारिता कर सकें। नमस्कार।